नमस्कार। लोन लेके पैसे कमाना। आप सोच रहे होंगे बहुत सारे लोगों ने मना किया कि loan नहीं लेना चाहिए, loan से बहुत दिक्कत है, loan loan का मतलब कर्ज हो गया ना। लेकिन मैं आज आपको बहुत सरल भाषा में, बहुत स्पष्ट भाषा में सिखाऊंगा कि loan क्यों लेना चाहिए, कहाँ पे लेना चाहिए और loan se paise kaise kamaye सकते हैं। हाँ, एक चीज़ यहाँ पे शर्त है कि वो सैलरीड पर्सन होना चाहिए। सैलरीड और पार्ट टाइम है, कोई मतलब ये नहीं कि फुल टाइम है, सैलरीड पर्सन होना चाहिए जिसकी सैलरी आती हो, फिर वो कितनी भी आ सकती है। वो कैसे पैसे कमा सकते हैं, क्या-क्या तरीके हैं, कैसे। मैं सैलरीड इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उसको loan मिलना आसान हो जाता है। अगर उसके पास सैलरीड पर्सन है तो उसे loan मिलना आसान हो जाता है। और loan से कैसे पैसे कमा सकते हैं उसका पूरा खाका मैं आज आपको बताऊंगा। एक चीज़ मैं यहाँ पर ज़रूर कहना चाहता हूँ, loan दो तरीके से लिया जाता है, दो दो पॉइंट ऑफ व्यू से। पहले तो अपने अंदर झांकना कि loan आप ले क्यों रहे हो। एक loan हो गया कि जो हम एसेस्ट और liabilities, asset and liabilities. Liabilities क्या होती हैं? अगर आपने कार के लिए loan ले लिया, अगर आपने अपने प्लीज़र के लिए loan ले लिया, टीवी और इस सब के लिए, मोबाइल, आईफोन के लिए loan ले लिया, तो ये लाइबिलिटीज़ हैं। पता है क्या है? एक तो आप मान लीजिए एक लाख रुपए, पाँच लाख रुपए आपने loan लिया, बहुत ध्यान समझना, कार के लिए, तो क्या करेगी कार? हर महीने आपके खर्चे कराएगी, नंबर एक बात। नंबर दूसरी बात, कार का जो वैल्यू है वो डिप्रिसिएट होगी, यानी कम होगी, कार की वैल्यू कम होगी। नंबर तीसरी बात है कि आप उस पैसे पे, एक पाँच लाख रुपए पे ब्याज भी दे रहे होगे। समझो कितनी तरह से नुकसान हो रहा है अगर आप इस टाइप के कार, फोन या ऐसी अपनी इच्छाओं वाली चीज़ों पे loan लेते हो, तो सबसे ज़्यादा खराब है। इसको किसी भी एंगल से सही नहीं ठहराया जा सकता है। दूसरा loan है अगर आप बिजनेस के लिए loan लेते हो या आप रियल एस्टेट या प्रॉपर्टी के लिए loan लेते हो, बहुत आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करता है वही loan. तलवार है, एक loan समझ लीजिए आपकी तलवार है, किसी को दे दी गई है तलवार, तो तलवार से दो काम हो सकते हैं, या खुद को घायल कर ले या अपनी रक्षा करे। लेकिन आप ये कह दो नहीं तलवार तो खराब है, तो ये नहीं सही है ना। तलवार से अगर आप अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हो तो आपके पास जानकारी का अभाव है, और अगर आप तलवार से किसी की रक्षा कर रहे हो या अपनी रक्षा कर रहे हो तो ये आपकी काबिलियत, तो ये अगर आप किसी की रक्षा कर रहे हो ये आपका टैलेंट है।
तो आपको समझ में आई बात कि loan कहाँ नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले मैं क्लियर कर दूं कि loan वहाँ नहीं लेना चाहिए जहाँ आप कोई लग्जीरियस चीज़ खरीदने जा रहे हो। कुछ लोग कह सकते हैं कि क्यों सर, तो फिर loan नहीं लेंगे तो फिर ये चीज़ें आएंगी कैसे, तो वो अलग एक बात हो गई। जब आपके पास इतना पैसा हो जाए, जब आपके पास इतनी अच्छी इनकम होने लगे तो आप ले लेते हैं वो, तो वो अलग बात हो गई। आपके पास पैसे हैं और आप फिर loan लेना चाहते हो तो ठीक है, लेकिन इस तरह नहीं कि आपका पैसे नहीं है loan लेके कार खरीद ली, loan लेके मोबाइल खरीद लिया, loan लेके कुछ ऐसी चीज़ें खरीद ली, लग्जरी लग्जरी की ट्रिप हुआ है बड़े फॉरेन में loan लेके, तो ये मैं सिर्फ एक बेवकूफ़ी ही कहूँगा। अब loan लेके जो टॉपिक है हमारा कि loan लेके पैसे कैसे कमाए जाएं, इस पर हम आते हैं। तो दो तरीके हैं, एक तो बिजनेस loan ले सकते हैं और दूसरा है रियल एस्टेट या प्रॉपर्टी पे इन्वेस्टमेंट करके loan ले सकते हैं। तो मैं आज बिजनेस की बात नहीं कर रहा हूं, मैं आज रियल एस्टेट से कैसे पैसे बनाएं loan लेके, उस पर आ, मैं बात करूंगा। तो एक चीज़ आप याद रखो, अगर आपको पैसे कमाने हैं, अगर आपको पैसे बनाने हैं रियल एस्टेट से, loan से, तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये आपके लिए। सबसे पहले क्या करना है, एक चीज़ याद रखो, मैं हमेशा कहता हूँ, कितने भी मैंने चैनल में वीडियो हैं सब में मैं यही कहता हूँ, बिजनेस की जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है ना, वो ये नहीं है कि आप सेल कैसे करते हो, वो ये है कि आप परचेज कैसे करते हो। परचेजिंग सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जैसे मैं आपको समझाता हूँ, मान लीजिए कोई शूज़ है या मान लीजिए कोई आ, आ, मोबाइल है, आप मोबाइल क्या दुकान कर रहे हो या मोबाइल की शॉप कर रहे हो, शूज़ की शॉप कर रहे हो, और आपने इतने सस्ते में डील कर ली कि आपसे बेहतर डील किसी ने की ही नहीं है, बहुत सस्ते में आपने मोबाइल खरीदा है, तो आप अगर जिस रेट पे पूरा मार्केट बेच रहा होगा उसी रेट पे बेचोगे तो मार्केट अगर पाँच हज़ार रुपये कमा रहा होगा उस मोबाइल पे, तो आप आठ दस हज़ार रुपये कमा रहे होगे, क्योंकि आपने तीन चार हज़ार रुपये सस्ता मोबाइल लिया था। ये आप बेचना तो बहुत आसान हो जाता है अगर आपने डील अच्छी की है। ऐसे ही प्रॉपर्टी में मैं आपको कैसे समझाता हूँ, मान लिया आपने कोई जो लैंड है, माना लैंड खरीदी, एक प्लॉट खरीदा, गवर्नमेंट का प्लॉट हो सकता है, या जैसे हम लोग के डी ए है वैसे गवर्नमेंट के हर जगह, हर प्रदेश में, हर जगह पे, हर नगर में प्रॉपर्टी होती है, तो वो हो सकती है, या कोई भी प्राइम लोकेशन पे कोई प्रॉपर्टी खरीदी आपने। ध्यान रखना, लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर अदा करती है, चाहे आप दुकान कर रहे हो, चाहे आप बिजनेस के लिए दुकान ले रहे हो। मैं हर बार कहता हूँ, दुकान अगर आप कर रहे हो या कोई बिजनेस कर रहे हो या कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, तो एक बात याद रखना, भले ही वो कुछ रुपए महंगी हो लेकिन लोकेशन अच्छी होगी तो हमेशा आपकी जीत रहेगी, हमेशा आप आगे बढ़ोगे। तो इसमें भी, loan में भी ये याद रखना कि जब भी कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, जब भी कोई आ, मकान खरीद रहे हो, कोई शॉप खरीद रहे हो, कमर्शियल प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, कुछ भी खरीद रहे हो, तो लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर अदा करती है। इत्मीनान से खरीदो, जल्दबाजी ना करो, बट एक बहुत अच्छी डील देखो कि कहाँ हो रही है, जहाँ पैसे बच रहे हो। जैसे मार्केट सर्किल रेट पे अगर आपको कोई प्रॉपर्टी मिल रही है, उससे कम रेट पे मिल रही है, तो समझ लीजिए कि आप बहुत बहुत अच्छा काम कर रहे हो। और एक चीज़ याद रखना, जब भी आपको बहुत कम पे कोई प्रॉपर्टी मिल रही है तो हमेशा अपने कान खड़े कर लेना और बहुत थारोली उसको चेक कराना कि प्रॉपर्टी रियल है। बहुत प्रॉ-, प्रॉ-, प्रॉपरली चेक कराओ कि कहाँ कहीं कोई फ्रॉड तो नहीं है, इस पर बहुत ध्यान रखना। कई दो चीज़ें होती हैं, किसी की ज़रूरत बहुत अधिक है, उसे अभी पैसे चाहिए और वो अपनी प्रॉपर्टी बेचना चाहता है, नंबर एक तो सस्ती मिल सकती है, या कोई फ्रॉड कर रहा है, आपको लालच दे रहा है तो प्रॉपर्टी सस्ती मिल सकती है। अगर सेकंड वाली चीज़ है कि कोई लालच दे रहा है और आपसे फ्रॉड कर रहा है तो प्रॉपर्टी उसको चेक कराओ, बहुत थारोली चेक कराओ। और जब आप ये देख लो कि नहीं इसकी नीड है, इसको किसी चीज़ में लगाना है, कोई कुछ करना है, उसको ज़रूरत है पैसे की, उस प्रॉपर्टी को आप डील करो। उसके लिए बैंक लोन कर देगा, सर्किल रेट पे लोन हो जाता है, आपको लोन का सहारा मिल जाएगा और आप प्रॉपर्टी खरीद लोगे। इसके बाद क्या करना है, जब आपने प्रॉपर्टी खरीद ली अब उसको सेल की बारी आती है। तुरंत दिमाग लगाओ कि जैसे मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी है जो आपकी 50 लाख की है, या कोई प्रॉपर्टी है जो आपकी मान लिया 15 लाख की है, छोटी प्रॉपर्टी, चलो मान के चलते हैं 15 लाख की। आपने किसी तरह से दिमाग लगा के कुछ भी उस क्षेत्र में 12 लाख की प्रॉपर्टी निकाल ली, माना बराबर 12 लाख की प्रॉपर्टी निकाल ली और उसका सौदा कर दिया, लोन लिया, आपको 12 15 10 जो भी मिल गया और कुछ पैसे अपने लगा के आपने वो प्रॉपर्टी खरीद ली। तुरंत आप उसको बेचने की फिराक में आ जाओ। अब उसके लिए क्या करना है, अब उसके लिए सहारा लेना है लोकल न्यूज़पेपर का, लोकल होर्डिंग्स का, लोकल प्रॉपर्टी डीलर्स का, इन सब का सहारा लेते हुए उस प्रॉपर्टी को जो 15 की थी एक्चुअल में, लेकिन आपने 12 की खरीदी थी और 15 16 16 में बेचने की कोशिश करना। कई बार क्या होता है जो एक्चुअल कीमत होती है उससे ज़्यादा भी बिक जाती है। तो समझदार लोग ये हैं जो प्रॉपर्टी सस्ती खरीदें और उसको एक्चुअल कीमत से एक डेढ़ लाख ज़्यादा बेच ले। तो मान लिया आपने साढ़े पंद्रह में प्रॉपर्टी डन की, बेची और 12 में खरीदी, 2-3 महीने का अंतर रहा, आपके पास पैसे नहीं थे तो आपने लोन का सहारा लिया और आपने करीब करीब तीन साढ़े तीन लाख रुपए कमाए। मैं मान लेता हूँ रजिस्ट्री का खर्च हटा दो पचास हज़ार, तो आपने 3 लाख रुपए मोटे मोटे कमाए 3 महीने में सिर्फ लोन से, बाकी पैसे फिर लोन को वापस कर दिए और अपना 3 लाख रुपए आपने अपने रख लिए। टैक्स वगैरह की बात बाद में करेंगे, लेकिन अभी आपके 3 लाख रुपए आ गए।
फिर आपने दिमाग लगाना चालू किया कि कैसे फिर से दूसरी प्रॉपर्टी कहीं ऐसी मिल रही हो, कहीं जल्दबाजी नहीं करनी, रेट टू रेट नहीं खरीदना है। जिस रेट पे प्रॉपर्टी चल रही है और उसी रेट पे खरीदोगे तो फिर पाँच साल के लिए फंस जाओगे, क्योंकि रेट पाँच साल बाद ही कुछ आएंगे तीन चार लाख। ऐसी प्रॉपर्टी की हर क्षण तलाश करनी है। तलाश करने के लिए इस वेबसाइट हो सकती है, OLX हो सकता है, और OLX पे लोग आम लोग डालते हैं, आम जैसे आम लोग हैं, हम आप हैं कि यार हमें अपनी प्रॉपर्टी जल्दी बेचनी है, हमने OLX पे डाल दी, आम लोग डालते हैं, डीलर कम डालते हैं। डीलर कहाँ डालते हैं? वो डालेंगे मकान डॉट कॉम पे, वो डालेंगे 99 एकर्स पे, ऐसी वेबसाइट पे जाते हैं। तो वहाँ जहाँ पे भी डीलर जुड़ गया है वहाँ समझ लीजिए कि आपको प्रॉपर्टी महंगी पड़ेगी। जहाँ अपने के पास ऑनर्स से डायरेक्ट बात हो गई तो वहाँ प्रॉपर्टी सस्ती पड़ेगी। तो ऐसी जगह आप निवेश करने की सोचो जहाँ पे ऑनर से डायरेक्ट बात हो रही है। अगर आपने जो मैंने बताया है कि पंद्रह वाली प्रॉपर्टी बारह में खरीद ली और फिर उसे साढ़े पंद्रह में किसी तरह से दलाल वगैरह के माध्यम से या OLX के माध्यम से या आ, अपनी होर्डिंग्स के माध्यम से या पंपलेट के माध्यम से, अखबार के माध्यम से किसी भी तरह साढ़े पंद्रह के बेच दी तो आपको तीन लाख का फ़ायदा आसानी से हो जा रहा है। फिर अगली प्रॉपर्टी में फिर निवेश करना है, ऐसे ही काम करते रहना है और जो loan की रकम है उससे आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लोगे। इस तरफ साथ में उस जो loan लिया है उससे अपनी टैक्स रिबेट भी पा लोगे। जो आप मंथली जो आप सैलरीड हैं तो आप टैक्स में भी रिबेट पा लोगे। तो ये जैसे छोटी छोटी प्रॉपर्टियों में निवेश करके तुरंत फिर बेचना, फिर बेचना, फिर बेचना, फिर बेचना, धीरे धीरे आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप बड़ी बड़ी डील करने लगोगे। बस आपको लत लग जाए एक बार कि हाँ मुझे ये काम करना है, पार्ट टाइम काम है, इसमें कौन सा आप अपने ऑफिस से दौड़ रहे हो रोज। सिर्फ आपको नज़र सोशल मीडिया पे रखनी है, कहाँ कौन सी प्रॉपर्टी बिक रही है, सही रेट पे बिक रही है और मुझे उस तक कैसे पहुँचना। इस बात का और एक चीज़, बहुत ज़्यादा वाइड एरिया पे नहीं भागना है, उस कुछ स्पेसिफिक जो आपको जानकारी है कि यहाँ की प्रॉपर्टी पंद्रह लाख की है, बीस लाख की में इतनी मिलनी चाहिए और इतने में मिल रही, तो ऐसे नहीं कि अनजान जगह चले गए और करने लगे तो बहुत नुकसान हो सकता है। इस बात का ख्याल खास खास ख्याल रखना कि जो प्रॉपर्टी आपको सही रेट पे सही जगह दिख रही है, जहाँ पे आप जानकार हैं कि जहाँ पे आप इस रेट पे बेच लेंगे, वो प्रॉपर्टी पे हाथ डालना। लेकिन बहुत अच्छा काम है। बस एक बात कहता हूँ, कार, फ़ोन ऐसी महंगी एसेट्स में ना जाओ, आप लाइबिलिटीज़ में मत जाओ, एसेट्स बनाओ, अपनी पूंजी, अपने जो प्रॉपर्टी है उसको डेवलप करो और बेचो, फिर डेवलप करो फिर बेचो, फिर डेवलप करो फिर बेचो। इस तरह से अगर आप काम करोगे तो बहुत अच्छा पैसा भी कमाओगे, जेब से पैसे भी बहुत कम लगेंगे और अच्छे खासे पैसे अर्न करने लगोगे, उतने पैसे अर्न करने लगोगे जितने आप अपनी सैलरी से नहीं अर्न कर पा रहे थे। बस इतना ही कहना था। मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो आ, कुछ ना कुछ ज्ञान दे गया होगा, कुछ ना कुछ पैसे कमाने की ट्रिक दे गया होगा। अगर ऐसा है तो ज़रूर लिखो, और अगर ऐसा नहीं है, कुछ शिकायत है तो भी लिखो। मैं दोनों ही तरीके के कमेंट्स एक्सेप्ट करता हूँ। अगले वीडियो तक मैं आपसे विदा चाहता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।